मन लागत नइखे कतही हमर बाबूजी।
भाई लोग, जो लोग कहते हैं ना कि पवन सिंह घमंडी है, उनके अंदर बहुत ज़्यादा ईगो है, एटीट्यूड है, उन लोगों से कहना चाहता हूँ कि भाई लोग इस वीडियो को ज़रा देखिए, आपके रूह ना कांप जाए ना फिर कहिएगा।
मैं बड़ा अभागशाली इंसान हूँ कि मैं अपने बाप का सपना पूरा नहीं कर पाया।
पता है पवन सिंह इस वक्त कितने तकलीफ में है। वो कह रहे हैं कि मैं अब इतना बड़ा अभागा इंसान हूँ, इतना अनलकी इंसान हूँ कि मैं अपने पिता के सपनों को पूरा नहीं कर सका, क्योंकि मेरे पिता चाहते थे कि हम पवन बेटा के बउआ के गोद में खिलाएं,
मेरे पिता बोलते थे कि बेटा हमके कुछ ना चाही, पवन के लइका खिला ले तब हम चलियो जाए तो कोनो तकलीफ ना रही।
लेकिन इस सपना को पवन सिंह पूरा नहीं कर पाते हैं। इस वजह से पवन सिंह खुद को बैड लक इंसान मानते हैं।
लेकिन मैं बदनसीब इंसान हूँ, बदनसीब बेटा हूँ कि मैं अपने बाप का सपना पूरा नहीं कर पाया।
और कह रहे हैं कि हम कितना बड़ा अभागा है। और वहीं पर यह भी कह रहे हैं कि लेकिन मैं अपनी माँ के सपना को ज़रूर पूरा करूँगा।
लेकिन हाँ, माई के सपना पूरा करब, चाहे जैसे होके, हमार माई बगल में भी है।
भाई लोग, जो लोग कहते हैं ना कि पवन सिंह एटीट्यूड वाले हैं, ईगो वाले हैं, जो भी हैं यार बहुत अच्छे हैं यार, उनके इमोशंस को भी तो समझो। इस वक्त पवन सिंह काफ़ी टूटे हुए नजर आए। आपको बता दें, कुछ दिन पहले पवन सिंह एक पुराने गाने को शेयर किए,
मन लागत नइखे कतही हमर बाबूजी।
जी हाँ, जिसमें ये साफ झलक रहा है कि पवन सिंह अपने पिताजी को याद कर रहे हैं, उनको अपने पिताजी की कमी खल रही है। इस वक्त जब वो चुनाव लड़ रहे थे, पूरा देश उनको देख रहा था, पूरा देश जान रहा था और पूरी काराकाट की जनता भी देख रही थी, लेकिन वो किसी कारणवश चुनाव हार जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा तकलीफ हुआ होगा उन्हें। और ये जो वीडियो देख रहे हैं ना आप भाई साहब, ये बयां करता है कि पवन सिंह कितने इमोशनल इंसान हैं, कितने इमोशनल इंसान हैं। जो लोग कहते हैं कि इनको रिश्तों की कदर नहीं है, भाई साहब इससे ज़्यादा क्या कदर हो सकता है। जो इंसान कलब के बोल रहा, मतलब सैल्यूट है पवन भैया आपको, और उम्मीद करते हैं कि आप अपने जीवन में वो सारे सपने पूरे करेंगे जो आपने सपने देखा है, चाहे जिनके लिए भी देखा हो। और भगवान से हम प्रार्थना करते हैं एज आ एक फ़ैन के नाते कि आपके सारे सपने पूरे हो और आप अपने जीवन में, अपने पारिवारिक जीवन में हमेशा खुश रहें। जो लोग पवन सिंह के फ़ैन हैं प्लीज़ कमेंट में ज़रूर ये कीजिए, कमेंट कीजिएगा कि पवन भैया हमेशा खुश रहें और उनका परिवार हमेशा बना रहे, एकजुट रहे। धन्यवाद दोस्तों, मेरा नाम है pintu soni.